नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल घरेलू नुसके पर आप सभी का सुआगत है और आज हम आप कुस वीडियो में बताएंगे अंडे के छिलके के फाइदों के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं अंडे का इस्तमाल ना केवल सेहत बनाने के लिए किया जाता है बलकि ये रूप निखारने के लिए भी काम आता है अंडे का सपेद हिस्सा हो या फिर उसकी जर्दी दोनों ही सेहत और सुन्दर्ता के लिए विसेश रूप से फाइदेमंद है पर कि आपने कभी अंडे के छि चिलके से ताउचा से जुड़ी कई तरही की परेसानियों से चुटकारा पाया जा सकता है। इसके साथ ही अंडे के चिलके के सही इस्तमाल से ताउचा साप होती है वो नैचुरल गुलो करता है। अब सवाल ये उठता है कि अंडे के चिलकों का इस्तमाल किया किस तरह जाए अंडे के छिलके का इस्तमाल करने से पहले उसे अच्छी तरह सुखा लेना बहुत जरूरी है अंडे को फोडने के बाद छिलके को धूब में सुखा लें उसके बाद इसे पीस कर पावडर बना लें आप छाहे तो इस पावडर में कई दूसरे पोशक ततू भी मिला सकती है और उसके बाद इस्तमाल में ला सकती है अंडे के छिलके को इस्तमाल में लाने के कई तरीके हो सकते हैं जैसे अगर आपको साफ सुत्री और दाग धबो से रहीत तउचा चाहिए तो अंडे के छिलके के पावडर में सिरका मिला कर पेष्ट बना लीजिए इस पेष्ट से चेहरे परहल के हाथों से मसाज कीजिए इस उपाय से कुछ ही धिनों में आपको गोरी निखरी तउचा हो जाता है अगर आपको किसी तरह का स्कीन इंफेक्शन है तो भी ये उपाय बहुत फाइदे मन रहेगा नमबर दो अंडे के चिलके में दो चमा सहद मिला कर लगाएं इस उपाय से जहां चेहरे पर चमा काएगी वहीं उसकी नमी भी बनी रहेगी पावडर और सहद को मिला कर एक गाड़ा पेष्ट तयार कर लें और उसे परभावी जगे पर लगाएं एक सप्था के बीतर आप आपकी ताउचा में फर्क नजर आने लगेगा नमबर दीन अंडे के चिलके से बने पावडर में थोड़ी सी मात्रा में चीनी पावडर मिला लें इसमें अंडे के सपेध हिस्से को डाल कर अच्छी तरह फेट लें इस मास को सप्था में एक बार लगाएं कुछ बार के सम दातों पर मियमित मसाज करें इससे दात नेचुरल तरीके से सफेध हो जाएंगे नमबर पाँच आप चाहें तो इस पावडर में एलोवेरा जेल मिलाकर भी चेहरे पर लगा सकते हैं इसके इस्तमाल से ताउचा की आवस्चक नमीब बनी रहती है और चेहरे पर निखा र अपले